Hello guys SK11EXPERT channel में आपका स्वागत करता हूं। तो आज की इस वीडियो में मैं यहां पर बात करने वाला हूं जो आपको INB versus BAR के बीच में यहां पर फैनकोड ECS T10 Bulgaria का कल का जो आपको फर्स्ट मैच खिला था दिखेगा, उसके बारे में मैं यहां पर बात करने वाला हूं। एकदम अच्छे से डिटेल में आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा, सभी प्लेयर्स के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन जानने को मिलेगी, साथ में ग्रैंडली की टिप्स भी मैं आपको दूंगा। और गाइज ग्रैंडली की टिप्स काफ़ी कमाल की जा रही है, अगर आप फॉलो कर रहे होंगे देन आप बहुत अच्छी विनिंग कर रहे होंगे। मैं आपको प्रूफ यहाँ पर दिखाई देता हूँ। ये जो कल फर्स्ट टी टेन वाला मैच वीडियो में मैंने आपको जैसा कि बताया था, मैंने गाइज यहाँ पर मैंने आपको क्या बोला था, ये ऑलराउंडर्स, ठीक है, ये तीन ऑलराउंडर्स, और साथ में मैंने आपको क्या बोला था, आर धीमन, जी सिंह और एच लैकॉब, ये छह प्लेयर्स को आपको C/VC करना है, ग्रैंडलिंग में रोटेट करना है। और गाइस अगर आप इन इन्हीं प्लेयर्स में से अगर प्लेयर्स को आपने रोटेट किया होगा, जैसे मान लीजिए ये मेरी टीम थी जिसमें कैप्टन मैंने ताहिरी थी और वाइस कैप्टन अली थे, जस्ट ये अगर रिवर्स होता ना तो मैं यहाँ पर मिनी ग्रैंड लीग ईजिली जीतता। बस गाइस तो ऐसे ही टिप्स को अगर आप फॉलो करते रहिएगा देन आप बहुत अच्छा यहाँ पर ग्रैंड लीग में कर पाएंगे। आज की इस वीडियो में भी मैं, मैं पूरी कोशिश करूँगा कि मैं आपको बेस्ट से बेस्ट यहाँ पर ग्रैंड लीग की टिप्स दे सकूँ। तो चलिए गाइस ज़्यादा मैं आपको टाइम, टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, वीडियो को मैं यहाँ पर स्टार्ट करता हूँ। पहले विकेट कीपर सेक्शन से स्टार्ट करेंगे गाइस, ठीक है। विकेट कीपर सेक्शन में देखिए यहाँ पर दो ऑप्शन है, एच बॉयको इवानोव और एस खान। सिलेक्शन देखेंगे 62% एस खान का है, लेकिन उन्होंने अभी तक टूर्नामेंट में एक भी मैच में बैटिंग नहीं की है और उनका बैटिंग ऑर्डर का कुछ अता पता नहीं है। और पिछले मैच में जो इनको पॉइंट भी ज़्यादा हुए हैं ना, वो मात्र यहाँ पर देखेंगे आप जाकर तो यहाँ पर रन आउट स्टंपिंग में हुए हैं, जिसके चलते इनका सिलेक्शन बढ़ा हुआ है। वहीं पर एच बॉयकॉव इवानोव जो प्लेयर हैं ये अच्छे प्लेयर हैं, पिछले साल ये बॉलिंग भी कर रहे थे, लेकिन इस साल प्रॉब्लम ये है कि ये विकेट कीपिंग कर रहे हैं, जिसके चलते ये यहाँ पर बॉलिंग नहीं कर रहे हैं और बैटिंग से भी अभी तक उतना नहीं चले हैं। वैसे प्लेयर ठीक है, ये आपको बैटिंग ऑर्डर में पाँचवें या फिर चौथे नंबर पर भी दिख सकते हैं, तो मैं इनके साथ जाऊँगा। सिलेक्शन भले ही एस खान का है, लेकिन मैं नहीं जाऊँगा इनके साथ, क्योंकि इनका बैटिंग का ही कुछ अता पता नहीं है। वहीं पर एक और प्लेयर है भी हरिस्तोव, ये बहुत अच्छे ऑलराउंडर है गाइस, एक ही मैच खेले हैं जिसमें इन्होंने बैटिंग से भी अच्छा किया था और बॉलिंग से भी अच्छा किया था। तो अगर ये इस मैच भी खेलते हैं तो बहुत अच्छे डिफरेंशियल पिक रहेंगे, ग्रैंड लीग में आपको जरूर ट्राई करना है। अब आते हैं बैटिंग सेक्शन पर। बैटिंग सेक्शन पर पहले मैं आपको बता देता हूँ कि इन प्लेयर्स को इग्नोर करना, ए लीलो आपको इग्नोर करना है, ठीक है, और नीचे से देखेंगे एस कुलकर्णी को इग्नोर करना है और यहाँ पर भी कैम्बूरॉव को इग्नोर करना है। ये तीनों बैट्समैन को इग्नोर करना है। यहाँ पर आपके पास ऑप्शन में है एच लैकॉब है, जो कि गाइस ओपन करेंगे और साथ में दो ओवर डालेंगे, ओपन करेंगे या फिर वन डाउन भी आ सकते हैं, ओपन का ज़्यादा चांस रखिए, ठीक है। मैंने कल भी आपको इनके बारे में बताया था, बहुत कमाल के फास्ट बॉलर हैं, पहला पहला या फिर दूसरा ओवर डालते हैं और फिर एक नौवां ओवर आकर डालते हैं। बहुत अच्छे मुझे ये फास्ट बॉलर लगे, बैटिंग से भी कल अच्छा खेलें, तो ये इंपॉर्टेंट पिक है, इनको पिक करते हैं। जी सिंह को मैं भी गाइज यहाँ पर पिक करूँगा, ये भी इंपॉर्टेंट पिक है, बॉलिंग से इन्होंने अच्छा किया है कल के मैचेस में, बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं मिडल ऑर्डर में आकर, और साथ में पिछले मैच में तो ओपन भी किए थे, तो मुझे लगता है इस मैच में करेंगे, वैसे ओपन भी कर सकते हैं टाइम आने पर, लेकिन मिडल ऑर्डर में पक्का बैटिंग करेंगे और सबसे मेन बात दो ओवर बॉलिंग करेंगे।
नेक्स्ट आर धीमन एक ऑप्शन है, ये भी कमाल के ऑलराउंडर हैं, मिडल ऑर्डर में बैटिंग करेंगे, साथ में दो ओवर बॉलिंग करेंगे, इनकी भी बॉलिंग बहुत कमाल की है, तो इनको भी आपको पिक करना है। तो ये तीनों मस्ट पिक हैं, तीनों के साथ आप जा सकते हैं। यहाँ पर देखिए एक और ऑप्शन है एन नानकोव, ये भी मस्ट पिक बननी चाहिए आपके लिए गाइस। क्यों गाइस? क्योंकि ये भी मिडल ऑर्डर में बैटिंग कर रहे हैं और साथ में दो ओवर बॉलिंग कर रहे हैं, तो इनको भी आप ले सकते हैं। अभी के लिए मैं लेकर नहीं चल रहा हूँ, लेकिन आप इनको ले सकते हैं। अभी हम चलते हैं ऑलराउंडर सेक्शन पर, जहाँ पर पी मिश्रा ऑब्वियस चॉइस है, ओपन कर रहे हैं, टीम के कैप्टन है, बुल्गारिया के नेशनल टीम के कैप्टन है, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस रहा है गाइस। हर मैच में इन्होंने बैटिंग या बॉलिंग दोनों से परफॉर्म किया, बस एक मैच में ही फ्लॉप हुए हैं, वरना सभी मैचेस में चले हैं। नेक्स्ट यहाँ पर है डी करिश्मी रॉब, ये भी एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, या तो ओपन करेंगे या फिर मिडल ऑर्डर में आएंगे और साथ में दो ओवर भी डालेंगे। एफ मोहम्मद भी इंपॉर्टेंट प्लेयर है, ओपन करते हैं, हीटर बहुत अच्छे हैं, अभी तक उतना बैटिंग से नहीं चले लेकिन बॉलिंग अच्छी की है, तो इन, ये भी इंपॉर्टेंट प्लेयर बन जाते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर बी ताहेरी है, मैं इनको भी लेना चाहूँगा गाइज, ये भी इंपॉर्टेंट प्लेयर बन जाते हैं। बी ताहेरी का गाइज परफॉर्मेंस बहुत उतना अच्छा नहीं आया है, ना ही बैटिंग से ना ही बॉलिंग से, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए आपके लिए बेस्ट कैप्टनसी के ऑप्शन है, क्योंकि वन डाउन बैटिंग कर रहे हैं और अगर बाई चांस ओपन करने का मौका मिल जाता है देन और डिस्ट्रक्टिव रह सकते हैं। पिछले साल टीम के सबसे मेन प्लेयर थे बैटिंग से भी और बॉलिंग से भी, तो बी ताहिरी का आप ध्यान रखिएगा, तो मैं इनको भी सिलेक्ट करूँगा। तो गाइज यहाँ पर मुझे मैंने चार ऑलराउंडर पिक किए हैं, जिसके चलते मैंने एन नानकोव को पिक नहीं किया है। आप ले सकते हैं गाइज वैसे, ठीक है, प्लेयर में कोई कमी नहीं है, आप डेफिनेटली किसी टीम में क्या कर सकते हैं, एक ऑलराउंडर को यहाँ पर कम करके यहाँ पर एन नानकोव को ले सकते हैं, क्योंकि ये भी एक तरीके से ऑलराउंडर ही है, तो इनका भी आप ध्यान रखिएगा। और ऑलराउंडर सेक्शन में देखेंगे ए स्टोइचब को बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूंगा, ए अहमद दिल ठीक ऑप्शन है, ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं, बैटिंग से ज़्यादा कंट्रीब्यूट करेंगे, बैटिंग से अच्छा कर देते हैं, और बॉलिंग बॉलिंग से आप ज़्यादा उम्मीद ना रखें। अब आते हैं बॉलिंग सेक्शन पर गाइस। बॉलिंग सेक्शन पर देखेंगे सबसे इंपॉर्टेंट ऑप्शन है आई कट जरास्की, ठीक है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। ये वन डाउन बैटिंग कर रहे हैं, ठीक है, और यहाँ पर दो ओवर बॉलिंग कर रहे हैं हर मैच में, तो ये इंपॉर्टेंट है, इनको ले लें। नेक्स्ट यहाँ पर बी इवानोव भी इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। क्यों इंपॉर्टेंट है गाइस देख लीजिए, बी इवानोव भी गाइस यहाँ पर बैटिंग भी कर पिछले मैच में करने आ गए थे मिडिल ऑर्डर में, और साथ में दो ओवर बॉलिंग भी करते हैं, तो ये भी इंपॉर्टेंट बन जाते हैं, तो इनको भी आप सिलेक्ट कर लीजिए। अब देखिए गाइस सबसे मेन यहाँ पर फन देख लीजिए, क्रेडिट की प्रॉब्लम आपको आ रही है, मात्र मेरे पास सात क्रेडिट बचे हैं, जिसके चलते मुझे कोई ना एक बड़ा प्लेयर ऑलराउंडर मुझे ड्रॉप करना पड़ेगा। मैं अभी के लिए डी करिश्मीरोव को ड्रॉप कर रहा हूँ और बैटिंग सेक्शन से एन नानकब को पिक कर रहा हूँ। देख लीजिए अब मेरे पास एकदम अच्छे से क्रेडिट बच रहा है। आप यहाँ पर चाहें तो यहाँ पर इनको ले भी सकते हैं, लेकिन मैं इनको ही ड्रॉप कर रहा हूँ क्योंकि और मुझे ऑलराउंडर कोई अच्छा मिला नहीं जिनके मैं ड्रॉप करूँ, आपको इनको ही ड्रॉप करना पड़ेगा। प्लेयर अच्छे हैं गाइस, प्लीज़ आप ग्रैंड लीग में उनको ट्राई करिएगा अगर आप क्रेडिट मेंटेन कर पाते हैं तो। ये देखिए गाइस यहाँ पर दो बॉलर्स को तो हमने ले लिया जो कि दो ओवर डालेंगे और साथ में बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट करेंगे। अब नेक्स्ट देखिए यहाँ पर बॉलिंग में देखेंगे एन शर्मा, अभी तक एक भी ओवर नहीं मिला है, ना ही बैटिंग का मौका मिला है। डी शर्मा को भी कुछ भी करने का मौका नहीं मिला है, एम बेरबियान को भी कुछ भी करने का मौका नहीं मिला है, तो इन तीनों को तो भूल ही जाइए। और डी जॉर्जियव जॉर्जियव को भी कुछ भी करने का मौका नहीं मिला है, मात्र स्टार्टिंग के मैच में उन्होंने एक एक दो ओवर डाला था, उसके बाद इनको भी डालने का ओवर नहीं मिला मौका। अब यहाँ पर एक ही ऑप्शन एस नेगी, ये बैटिंग में गाइस पिछले मैच में आ गए थे, यहाँ पर मिडल ऑर्डर में पाँच, यहाँ पर सॉरी गाइज लोअर ऑर्डर में आ गए थे पाँचवें छठे नंबर पर बैटिंग करने के लिए। तो ये भी ये यही गाइज एक मेरे हिसाब से ऑब्वियस चॉइस है जिनको हमें सिलेक्ट करना पड़ेगा। और बॉलर कोई गाइज यहाँ पर बॉलिंग कर ही नहीं रहा है तो हम कैसे सिलेक्ट कर लें। तो ये गाइज बन जाता है अभी के लिए टीम का प्रीव्यू। इसमें आप ज़्यादा चेंज मत करिएगा, ठीक है। ग्रैंड लीग में भी मात्र एक दो प्लेयर को ही चेंज करिएगा, जैसे कि एक आप ये चेंज कर सकते हैं किसी टीम में यहाँ पर डी करिश्मी रॉब की जगह पर डी करिश्मी रॉब को ले सकते हैं किसी ऑलराउंडर को ड्रॉप करके, ठीक है। बस एक चेंज ये कर सकते हैं, ठीक है। और मैं ज़्यादा चेंज बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूंगा। बॉलिंग सेक्शन आपका फिक्स रहना चाहिए, ठीक है। और बैटिंग सेक्शन में भी ये जो तीन प्लेयर्स हैं लैकॉब, सिंह और धीमन, ये तीनों फिक्स रहनी चाहिए, ठीक है। और विकेट कीपिंग में भी ये प्लेयर फिक्स रहना चाहिए। तो चार और ये तीन सात प्लेयर्स, सात प्लेयर्स हो गए, और पी मिश्रा आठ हो गए और बी ताहिरी नौ हो गए। नौ प्लेयर्स आपके लिए बेस्ट प्लेयर हैं जिनको आपको हर टीम्स में लेना है, ठीक है। उसके अलावा दो प्लेयर्स जो है एफ मोहम्मद और यहाँ पर एक जो प्लेयर बन जाए एन नानकोव, इन दोनों में से आप रिवर्स करके ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। एक टीम में आप क्या कर सकते हैं, एफ मोहम्मद की जगह यहाँ पर जो जिनको हम यहाँ पर डी करिश्मी रॉब को ले सकते हैं, इस तरीके से आप कर सकते हैं गाइस, ठीक है। ग्रैंड लीग में आपको यही करना है। ये स्मॉल लीग की टीम है, इसमें कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी अगर मैं ऑप्शन की बात करूं तो मेरे हिसाब से सबसे बेस्ट कैप्टनसी के ऑप्शन पी मिश्रा है, क्योंकि इनसे बेटर मुझे नहीं लगता कोई ऑप्शन अच्छा है, तो इनको आप कैप्टन कर सकते हैं। वाइस कैप्टनसी की अगर मुझसे आप ऑप्शन पूछेंगे तो मैं आपको एच लैकॉब और यहाँ पर बी ताहेरी रिकमेंड करूँगा, ठीक है। ये दोनों मैं रिकमेंड करूंगा। लैकॉब ओपन करेंगे, ताहिरी वन डाउन आएंगे और दोनों दो दो ओवर डालेंगे, तो इन दोनों में से आप अपना वाइस कैप्टन सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं अभी के लिए फिर से भरोसा करके बी ताहेरी के साथ जा रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर प्लीज़ आप अपना कॉल भी दे सकते हैं। काफ़ी लोग एफ मोहम्मद को भी करेंगे तो आप उनको भी करना चाहते हो वैसे तो कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम यहाँ पर INB की टीम है, जिसके चलते मैं उनके प्लेयर्स के साथ जाना ज़्यादा पसंद करूँगा, ठीक है। और यहाँ पर देखिए ग्रैंड लीग में आपको किन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन करना है। ग्रैंड लीग में भी गाइस ज़्यादा प्लेयर्स को नहीं करना है। ये दोनों ऑलराउंडर्स हो गए, ठीक है, एफ मोहम्मद हो गए और यहाँ पर आर धीमन हो गए, एच लैकॉब हो गए, जी सिंह हो गए और एन नानकब हो गए, ठीक है। ये चार बैट्समैन हो गए और ये तीन ऑलराउंडर हो गए। ये इन्हीं सात प्लेयर्स को आपको ग्रैंड लीग में भी कैप्टन वाइस कैप्टन रोटेट करना है, ठीक है। यही आपके लिए ग्रैंड लीग की टिप्स भी बनती है, तो आप इसका ध्यान रखिएगा। और साथ में मैंने आपको कुछ और भी ग्रैंड लीग की टिप्स बताई है, आप किस तरीके से एक दो ही प्लेयर को मात्र यहाँ पर चेंज करिएगा अपनी ग्रैंड लीग की टीम में और नौ प्लेयर्स आपकी टीम में सेम रहनी चाहिए, तो इसका भी आप ध्यान रखिएगा। तो ये गाइज अभी के लिए टीम है, इसमें डेफिनेटली चेंजेस होने वाली है। जो आपको फाइनल टीम अपडेट मिलेगी वो आपको हमारे Telegram Channel पर मिलेगी, तो आप वहाँ पर ज्वाइन करना ना भूलें। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे Telegram Channel का आपको लिंक मिल जाएगा, आप उस पर जैसे ही क्लिक करेंगे हमारे Telegram Channel पर आ जाएंगे।
ये हमारा Telegram Channel है, यहीं पर आपको फाइनल टीम अपडेट मिलेगी, तो आप यहाँ पर ज्वाइन करना ना भूलें, ठीक है। आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ज्वाइन करना, तो आप ज्वाइन कर जरूर कर लें। और साथ में गाइज वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक कमाल की यूनिक fantasy ऐप का लिंक मिलेगा जिसका नाम है क्रिकेट प्लस प्लस, जिसमें गाइज आप एकदम फ्री में खेल सकते हैं और इस ऐप का कॉन्सेप्ट भी एकदम अलग है। इसमें आप 100% बोनस के साथ खेल सकते हैं। सबसे मेन बात, इसमें आपको 5 हॉट पिक्स सेलेक्ट करने को रहते हैं जो कि आपको लगता है सबसे ज़्यादा पॉइंट्स देंगे इस मैच में, और 3 नॉट पिक्स जो कि आपको लगता है सबसे कम पॉइंट्स देंगे, ठीक है। तो आप इस ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। मैंने वीडियो भी बनाई है कि आपको इस ऐप में कैसे खेलना है, तो आप चाहे तो एक बार उस वीडियो को भी जाकर चेकआउट कर सकते हैं। लेकिन गाइज आप ट्राई जरूर करिएगा, एकदम फ्री में आप इस ऐप में खेल पाएंगे, आपको 100% बोनस वाले कॉन्टेस्ट हर मैच में मिल जाते हैं, ठीक है। रेफर कोड यूज़ करना आपको नहीं भूलना है पहली बार रजिस्टर करते वक्त, ताकि आपको 25 का Sign Up Bonus मिल जाए और आप फ्री में खेल पाए क्रिकेट प्लस प्लस ऐप में। तो आप जरूर क्रिकेट प्लस प्लस ऐप को ट्राई करिएगा, आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा। उसके अलावा गाइज एक और कमाल की fantasy ऐप का लिंक मिलेगा जिसका गाइज यहाँ पर नाम है GOFSKI, जो कि बहुत लो कॉम्पिटिशन वाली fantasy ऐप है जिसमें कॉम्पिटिशन सबसे कम है गाइज, और इस ऐप के फीचर्स बहुत अच्छे हैं। आप अगर देखना चाहेंगे इस ऐप के फीचर्स तो ये देख सकते हैं, हर दिन गिव अवे है, विड्रॉल बहुत फास्ट है, 1 से 2 घंटे में, कमीशन बहुत कम है, विनिंग डिस्ट्रीब्यूशन बहुत तेज़ है, डिपॉजिट इनका बहुत अच्छा है, ठीक है, डिपॉजिट ऑफर जिसमें आप रीगल कैश भी अर्न कर सकते हैं। और जो सबसे अच्छा फीचर मुझे इस ऐप का लगा है वो इनके लीडर बोर्ड कॉन्टेस्ट है, जो कि वीकली मंथली सीरीज के सभी चलते ही रहते हैं। चौबीस घंटों आपको सपोर्ट मिल जाता है व्हाट्सएप का, टेलीग्राम का। और सबसे मेन बात, 500 का आपको पहली बार अगर आप मेरे रेफर कोड से साइनअप करते हैं तो Sign Up Bonus भी आपको 500 मिलता है, और हर दिन 100% बोनस वाली एक आध मैचेस में लीग्स आपको मिल ही जाती है। और स्मॉल लीग में भी आप 20% बोनस यूज कर सकते हैं। तो बहुत कमाल के फीचर्स हैं गाइस GOFSKI ऐप में। अभी ये ऐप बहुत न्यू है तो आप बहुत कमाल की विनिंग यहाँ से कर पाएंगे, तो एक बार जरूर ट्राई करिएगा। इस ऐप का भी आपको लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो बस गाइज आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर सकते हैं ताकि आप आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिस ना कर सके। तो बहुत जल्द मिलता हूं मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।